आज मैं आप लोग के साथ बहुत ज़्यादा हेल्थी और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी शेयर करूँगी। ये बहुत ज़्यादा इजी है बनाना। इसके लिए मैंने एक कटोरी बेसन लिया है और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसका एक अच्छा सा बैटर बनाएँगे हम। और इसे 10 मिनट के लिए हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे हम। और आधा कटोरी मैंने हरी मटर ली है और इसमें मैं चार मिर्च हरी ले लूँगी, इसमें वो भी तोड़ के डाल दूँगी। इसे मैं पीस लूँगी इसे। और इसमें हम डालेंगे अब थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा ही हम चाट मसाला डाल देंगे इसमें। ये हमारा तैयार हो गया। अब जो हमारा बैटर था ना, इसमें हम ये जो मूंग की दाल है मैंने आधा कटोरी भिगो के रखी थी, इसको भी मैंने पीस लिया और इसमें भी ये मिला दूँगी मैं। हमने एक कटोरी बेसन लिया है और आधा कटोरी मूंग की दाल, उसको मैंने पीस लिया भिगो के। और इसमें डाल देंगे थोड़ा नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालोगे। और इसमें हम एक चम्मच डाल देंगे रिफाइंड ऑयल। आप जो ऑयल खाते हो वो डाल सकते हो इसमें। और इसे हम दो मिनट के लिए अच्छे से मिलाएँगे। दो मिनट के लिए हमें बहुत अच्छे से मिलाना है, ऐसा नहीं कि नहीं मिलाएँ हम। जब हम मिलाएँगे इसे अब बहुत अच्छा सा तो बहुत ज़्यादा स्पंजी हमारा ये बनेगा नाश्ता भी। और हम आधा पैकेट इसमें इनो का डाल देंगे। अगर एक भी डालते हो तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब मैंने एक कढ़ाई में मैंने दो कटोरी पानी उबालने के लिए रख दिया है। जब तक मैं कटोरी में वो स्टफिंग भरती हूँ इसकी, इसमें ऑयल लगा लिया मैंने कटोरियों में। थोड़ा थोड़ा बैटर इसमें डालेंगे हम।
अब जो मैंने मटर जो पीसी थी ना, उसमें भी एक चम्मच बैटर मैंने इसमें मिला लिया है और उसकी ऐसे हाथों से टिक्की बना के इसमें रख देंगे। अब जो ऊपर से फिर बैटर डालेंगे और थोड़ी थोड़ी कटोरी छोड़ देंगे हम। फुल नहीं भरना है हमें। और टैप कर लेंगे। और जो मैंने कढ़ाई में देखो उबालने रखा था पानी, उसमें रख देंगे हम। अब हमें इसे 20-25 मिनट के लिए मीडियम गैस में ढक के पकाना है इसे। मैं इसे ढक देती हूँ। देखिए 25 मिनट बाद देखो अच्छे से पक जाएगा। अब हम चाकू की सहायता से इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे किनारे में ऐसे करके। देखो बहुत ज़्यादा स्पंजी हमारा ये बना है। और इसे हम कटिंग करके देखो हमने कटिंग कर ली। अब देखिए बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है देखने में भी। अब इसके लिए हम तड़का बनाएंगे। एक पैन में वो रखेंगे हम और दो चम्मच डाल देंगे ऑयल, एक चम्मच हम राई और दो कड़ी पत्ते डाल दिए मैंने इसमें और थोड़ी सी हींग और आधा कप हम डाल देंगे पानी इसमें और दो चम्मच हम डालेंगे इसमें चीनी। और एक नींबू डाल देंगे हम इसमें। मैंने एक नींबू डाला है, आधा भी डाल सकते हो आप। और ये देखो बहुत स्पंजी और जालीदार नाश्ता हमारा बन के तैयार हो गया है। और देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है ये। और बड़े बच्चे सब इसे खाना पसंद करेंगे। बहुत ज़्यादा स्पंजी नाश्ता बन के हमारा तैयार होता है। कभी आप।